कि मैं खड़ा हुआ है बन रहा है अच्छा करते रहूं तरी नमस्कार मेरा नाम स्वारोश वास्ता रहा है मैं आपको एलकलाइन और हैसेडिक क्या चीज होती पहले यहीं बताँ को और हमारे आसपास में जो महौल है तो किस तरीके का हो चुका है और यह भी आप जब अधा भी लगेगा एक बॉटल में यह हमारा एलकलाइन आउनाइस्ट वॉटर है इसका थोड़ी मात्रा में इसमें आपके समने इस ग्लास में डाल रहा हुआ है यह हमारा मार्केट में अबलेबिल एक प्रांट बेस प्रांट सो कुई दुश्मने नहीं कुछ भी आगर आ दीफ मिलने वाला एक ब्रांट है सरगे की कोई भी एमरा एलकोहल और जो आज की तारीक में यह भी टैमो से भी आपको नजर आएगा बच्चों के लिए मोस्ट डेंजरस तिक ना के बल स्प्राइट बलकि कोई भी ब्रांट जो मार्केट में अबलेबिल पेपसी हैं सेवन इस तरह के नजरी कितने ब्रांट अबलेबिल हैं तो सारे के सारे बच्च्चों के लिए हानिकारा कि इतनी हानिकारा को भी आप देखेंगे कि तो मैं इसकी थोड़ा सा पार्ट इस जार में डाल रहा हूं और आम तो पर किसी भी चीज की एक अशिड़िटी और अल्कुलिटी को चेक करने के लिए यह एक पी एच जेस्टर के नाम से कहलें जी है यह यह उनिवर्सल इंडिकेटर कहलाता है कि यह आप नहीं से भी चुछ भी करते हैं जी चार्ट आप देख रहा है इसमें 0 से लेकर 14 30 डिजिट्स है तो 0 से लेकर 6.9 तक अगर कोई चीज आती है तो वह एसडिक कहला था और तिस तरीके से हम जान बुचकर अपने इस अलकलाइन बॉडी को एसडिक कर रहे है और कहा जाता है कि अगर आपकी बॉड़ी एसिडिक है तो उही बीमारी उसमें प्रिवेश करेगी लेकिन अगर आपकी बॉड़ी एलकलाइन है तो उसमें कोई बीमारी रुती ही नहीं सकते है चाहें वो कैंसरी क्यों न हो और हम अपने बच्चों के साथ में कितना खिलवाल करना है जाने और अंजाने वो अभी आप आप देखें तो मैं क्या दिखाना है और 7 नीचे एज़िक हो गया और उसकी रेंज आले लागे लागे और 7 नाइट 10 11 इसब अलकलाइन की सड़ी में आपके आपके यह आरो में यह कुछ बुने में ने डाली एलकोहल में और कोड़रींग और आप देखें इनमें कौन-कौन से कलर आएं यह हमारा यह लूप की दरफ हो गया दस बीच की आसपास का है नो भी आचकी आसपास का है वही पर अगर हम देख रहे हैं यह हमारा आरो वाटर और यह हमारी कोड़नेंग और वाटर जो है वो छे और पाँच के आसपास रहता है यह भी हमारा फाँच और छे के आसपास रहता है लेकिन नकर हम कोल्डरिंग को देखें तो कहां पे है एक या दो के आसपास और सबसे मज़ेतर बात अगर आप देखें कि हम इस पानी के मात्यम से बहुत सरी चीज़ों को अल्कॉलाइन कर सकते हैं लेकिन जहां जो जो लोग कोल्डरिंग पी रहे हैं खाने के शोकीने पीने के शोकीने बच्चों को पिला रहे हैं उनका क्या हाल होगा वो अभी आप देखेंगे कि मैंने इसी अल्कॉलाइन पानी को अगर आर्व में डाला तो क्या हो गया ये भी अल्कॉलाइन में कनवर्ट हो गया जो ये हमारा अल्कॉहल है ये भी एसेट फॉम में होता है इसमें मैंने इस पानी को डाला ये भी इसमें alkaline में convert हो गया लेकिन अगर मैं इसमें alkaline पानी डाल रहा हूँ तो ये इसी भी तरीके से convert नहीं हो रहा है और क्या कोई भी बच्चा इतनी सी कोल्डरिंग पीता है 10 ml ये 20 ml कोल्डरिंग पीता है वो 200 ml, 300 ml, 400 ml, 500 ml, 500 ml कोल्डरिंग पीता है तो ऐसी पांच लीटर भी अगर पी जाएंगे तो उनकी गॉड़ी पे alkaline मेंटेन नहीं हो सकती किसी भी कंडिशन में तो आप सोचिए उन बच्चों को भीमार होना है कि नहीं होना है और जिस दिन से मैंने ये टेमों देखा और मैंने आस-पास के लोग जो भी इस चीज़ को देख रहे हैं और इन फूचर की जो लोग देखेंगे मेरी उन से हाथ जोट के रिक्वर्स है कम से कम कोल्डरिंग का अपने हाथों से अपने बच्चों को कोल्डरिंग रूपी जहर ना पिलाए कितने ही मैं कहना चाहूं का दन्यवाद